अगर आपका विश्वास जिवित परमेश्वर पर है तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है लेकिन कई बार हम विश्वास तो करते हैं पर हम गलत रास्ते पर चले जाते हैं और खुद को हम जांचते परकते नहीं हैं कि हम किस रास्ते पर चल रहे हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम क्या करें कि परमेश्वर के पीछे चल सकते हैं तो इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगा आज जितने लोग येश्य मसी पर विश्वास करते हैं वोई कहते तो हैं कि हम मसी में हैं और उसके अनुसार हम चलते हैं जो वाइबल में लिखा है लेकिन वो काम वही करेंगे जो संसार करता है उन चीजों के पीछे वो जाएंगे जो संसारिक है तो उनके बातों से और उनक कि यह क्या कर रहे हैं क्योंकि व्यवस्ता के अनुसार वो नहीं चलेंगे पर जो संसार कहेगा उसके अनुसार चलेंगे तो कई बार ऐसा होता है कि हो सकते कि आपके साथ भी आसा हो रहा हो कि आप सब कुछ कर रहे हैं प्रार्तना भी करते हैं लेकिन आप काम वैसा कर रहे है जैसा संसार कर रहे हैं, आप जो संसार की चीज़ें उसके पीछे भाग रहे हैं, आप जो संसार के लोग हैं, उनके साथ मित्रता रख रहे हैं, आप संसार के साथ मित्रता रख रहे हैं, तो अगर ऐसा है कि आपका ध्यान परमेशर की तरफ होने के बजाए, आपका ध्यान सं संसारिक वस्तू की तरफ है तो आज वचन के द्वारा में आपको बताती हूं परमिश्वर क्या कह रहे हैं याकूब चार का चार में जबाब पढ़ेंगे तो लिखा है है वेविचारनियों क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करने परमिश्वर से बैर करना है अतहाँ जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वे अपने आपको परमिश्वर का बैरी बनाता है तो परमिश्वर ने जिस तरह से अपने वच्छन में कहा कि है वेविचारनिय मतलब बुरे काम करने वाले लोगों दुष्ट लोगों जो परमिश्वर की विरोध में हैं जो परमिश्वर की विरोध में रह करके काम करते हैं तो ऐसे लोगों को परमिश्वर कह रहे हैं कि अगर आप संसार से मित्रता कर रहे हैं वो काम करें जो संसार की लोग कर रहे हैं जैसे की हो सकता है कि आज संसार में क्या चल रहा है लोग अच्छा अच्छा कपड़ा पहन रहे हैं तो आप देखेंगे कि अगर उसने वैसा कपड़ा पहने है तो आपके मन में आएगा मुझे भी ऐसी कपड़े पहनने चाहिए वरना लोग सोचेंगे कि मैं कितना पुराने तरह से जी रहा हूं या फिर मेरे जीने का तरीका अलग है मैं बिलकुल अलग लगूंगा या फिर खाना भी आप वैसी खाएंगे जैसे संसार के लोग खा रहे हैं अच्छा अच्छा खाना जिसमें बहुत जादा महंगाई हो हो बहुत अच्छा स्वाधिश्ट हो तो हो इसका बुलाब आप क्या है आपचान के अनुसार नहीं जी रहे हैं बलकि संसार के अनुसार जी रहे है आपने संसार को मित्र बना लिया t हम क्योंकि उसी के साथ रहते हैं फिर इसले वैसे हो जाते तो अगर आप संसार में रह करके संसारिक वाले काम कर रहे हैं तो आप कैसे कह सकते कि आप परमिश्वर पर विश्वास करते हैं उनके पीछे चलते हैं क्योंकि आप उनके पीछे नहीं आप तो संसार के वस्तुओं के पीछे चल रहे हैं आपका ध्यान तो सर्फ उन चीजों पर है तो उन चीजों से आपको प्रेम नहीं रखना है उस उन चीजों को जो परमेश्वर ने आपको दिया है उन चीजों के लिए परमेश्वर का आपको धनेवाद करना है आपको खुश होना है कि परमेश्वर ने आपको यह दिया है तो आपको यह करना है कि उसे कैसे परमेश्वर क महिमा के लिए इस्तेमाल करें अगर आपको परमिशर ने एक अच्छा घर दिया रहने के लिए जो बहुत अच्छा है तो आप उस घर में रहकर के परमिशर की महिमा करें और अगर आपको अच्छा कपड़ा खाना पीने के लिए जो भी दिया है तो उससे आप दूसरों की काम कर रहे हैं चुनकि दस आगया है सब्सक्राइब सब्सक्राइब संसार में भी लालाच है, लोब, माया, ये सब कुछ है तो आपको परमेश्वर के पीछे चलने के लिए क्या करना होगा तो अब आप वचन मती, दसका, 37 और 38 पढ़े उसे पढ़कर आपको ये पता चलेगा कि अगर आपको परमेश्वर के पीछे चलना है तो अपने प्राण को आपको खोना पड़ेगा मतलब आपको अपने शरीर के लिए नहीं सोचना होगा अपने शरीर की अभिलाचाओं को लालसाओं को क्रूस पर चढ़ा देना है कि अब आपको उसके अनुसार नहीं करना है अपने शरीर के जितनी भी इच्छा है उसको आपको मार देना है अगर आप अपने शरीर के लिए काम करेंगे इसका मतलब आप अपने प्राण को बचा रहे हैं पर जब आप अपने प्राण को खोते हैं शरीर के विलाशाओं को इच्छाओं को मारते हैं इसका मतलब आप अपने प्राण को नरक में जाने से बचाते हैं, तो अब आपको क्या करना है, और उसमें ये भी लिखा है वच्चन में कि प्रती दिन आपको अपना कुरूस उठा कर परमेश्वर के पीछे हो लेना है, कुरूस उठाना दुख को दर्शाता है, हमें दुख सैकर के परमेश्वर के रास्ते में आगे बढ़ना होगा, उन चीजों से दूर होना होगा, उन लोगों से दूर होना होगा, जो आपको परमेश्वर के रास्ते में आगे बढ़ने से रोक रहे हैं, क्यूंकि आपको इन सब चीजों से दूर होना पड़ेगा, इन चीजों क वह बेटा बेटी है या फिर आपके मम्मी पापा है उसको आप जादा प्रीयोगय नहीं बाइबल बेंखाय हैं धाइब प्रप्रमि के लायक नहीं है अगर आप अपने बचों से अपने मम्मी पापा से द्लमे प्रेम पर्मि SC कोıyla की तो नहीं होना चाहिए बागे फिर आप दूसरा स्थान किसी को भी आप दे सकते अपने परिवार ने लेकिन पहला स्थान परमिश्व का न जी परमिश्वर से बढ़कर मीसी वी कईarsa व्यक्तिस प्रेम रहें तो इसका मतलब आप परमिश्वर के लायक नहीं, आपके अंदर परमिश्वर का प्रेमनी आप संसार से मित्रता कर रहे हैं, फिर आपका विश्वास करना वो भी बेकार हो जाएगा, क्यूंकि विश्वास करने से नहीं होता है, आपको परमिश्वर की पीछे चलने के लिए क्या नहीं करना हुआ इस बात का भी आपको ध्यान रखना है तो आशा करती हूँ कि इन दोनों वच्छनों से आपको समझ में आ गया है कि आपको मित्रता संसार से नहीं रखना है आपको संसारिक चीजों को संसारिक लोगों को अपना मित्र नहीं बनाना है इस संसार को अपना मित पर आपके मित्र तो येश्यमसिय है जब आप यहर्णा 15 का पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है अपसे मैं तुम्हें दास नहीं जानता कि उसका स्वामी क्या करता है पर उन्तों मैंने तुम्हें मित्र कहा है क्यूंकि मैंने जो बाते अपने पिता से सुनी विसब तुम्हें बता दी येश्यमसी ने आपको अपना मित्र कहा है अपना फ्रेंड कहा है वो आपके फ्रेंड है आपके दोस्त है तो आपको क्या जरूरत है कि आप संसार के लोगों को और संसार की चीजों को आप अपना मित्र बनाए उनसे मित्रता रखे तो आपको येश्यमसी को अपना म वक्त बताएं उनको वो सारी बाते बताएं जो आपके मन में हैं क्यूंकि वो आपके बेस्ट फ्रेंड है और वो आपके सारी बातों को सुनेंगे आपको सही रास्ता दिखाएंगे वो आपकी मदद करेंगे हरे कामों को करने में किस रास्ति पर आपको चलना है वो आपको ब कि परमिषवर का वच्छन करना है PPC वचन के परमिशवर के नुसार अगर आप चलेंगे तो परमिश्वर के पीछे चलपाएंगे podemos आशा कर दियुक当 कि यह उसनने से विजादा जरूरी है कि आप इन वचनों के पीछे चल तो इस वीडियो को सभी मज़ी भाई बैनों को जरूर श्यार करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आपको आने आने वाले समय में परमिशर के वच्चन सुनने को मिलेंगे बहुत सारे परमिशर आपको आशिश दें